Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर किसी को भी किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक्स में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, मार्केट में गिरावट है और किसी भी तरीके का डर लग रहा है, तो वहाँ पर आप कमेंट कर दीजिए नीचे। ओके, अपने स्टॉक्स के बारे में आप मुझसे कम, आ, पूछ सकते हैं। ओके, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं देने। सिंपली आपको नीचे कमेंट करना है और पूछना है कि हाँ सर ये ठीक स्टॉक ठीक है, भाई ये स्टॉक ठीक है या नहीं है, मैंने सही स्टॉक्स ले रखा है या नहीं है। मैं अपना व्यू वहाँ पर प्रोवाइड कर दूँगा, बट आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की भी स्टडी करनी है। और इसके अलावा यहाँ पर सिखाया जाता है, तो सीखने के लिए वीडियोस को जा, जाके जितना हो सके सीखिए, देखिए और चार्ट एनालाइज करने की आप खुद भी कोशिश करिए। बट, आ, कोई भी क्वेरीज है, किसी भी तरीके का डर, किसी को लग रहा है न्यू स्टॉक न्यू लोग काफी सारे हैं, तो यहाँ पर सिंपली आप कमेंट कर दीजिए, आपको किसी आपको आंसर तुरंत के तुरंत जब भी मैं देखूँगा आपको विद इन अ डे मिल, मिल जाएँगे। तो सबसे पहले बात ये थी। तो हम आगे बढ़ते हैं और आज इस पर्टिकुलर, अ, अ, आज के दिन में हम बात करते हैं निफ्टी बैंक से रिलेटेड, फाइनेंशियल सर्विस से रिलेटेड। तो यहाँ पर मुझे क्या नजर आता है उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा, INVESTFOREVER आपका चैनल है, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए और कोई भी, अ, क्वेरीज हो तो क-, कमेंट तो करना ही है, लाइक भी करना है, सपोर्ट भी करना है और ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी, अ, हम वीडियो डालें आपको वीडियोज यहाँ पर मिले और हमारे फाइनेंशियल सर्विस का लाभ उठाना चाहते हैं तो ये पर्टिकुलर वीडियो, अ, नंबर पे आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के पोर्टफोलियो क्रिएट कराने के लिए। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो हम बात करने वाले हैं आज के दिन में यहाँ पर किससे रिलेटेड, निफ्टी बैंक से रिलेटेड, निफ्टी फाइनेंशियल से रिलेटेड। तो देखिए, हम मैं आपको एक कुछ बताना चाहता हूँ। निफ्टी आईटी, निफ्टी आईटी जब सबसे पहले निफ्टी आईटी ने गिरना शुरू किया था, जब तक, अ, मार्केट भी ऊपर थी, और उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट होने के बाद यहाँ पर कंसोलिडेशन फेज में चल रही है निफ्टी आईटी। और यहाँ पर अगर हम देखें, इसने मोस्टली लग रहा है कि इसने अपना बॉटम बना लिया है, अब यहाँ से ऊपर जाना चाहिए इसे। एक अच्छी खासी गिरावट और यहाँ पर इस गिरावट का आप फायदा उठा सकते हैं। सेम चार्ट पैटर्न यहाँ पर अब बनाता हुआ नजर आ रहा है मुझे निफ्टी बैंक। यहाँ पर अगर बात करें, एक बेहतरीन गिरावट यहाँ पर हो चुकी है। ओके, और थोड़ी सी गिरावट और हो सकती है। लास्ट टाइम जब हम यहाँ पर वीडियो मैंने आपको बना के दी थी, यहाँ पर, यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं गिरावट हो सकती है, तब यहाँ पर निफ्टी बैंक से रिलेटेड बातें करी थी। तो यहाँ पर जब हम यहाँ पर वीडियो बनाई थी, आपको सिंपल बताया था कि यहाँ पर एक गिरावट होती हुई नजर आ रही है। यह अगर यहाँ पर सीधा गैप डाउन नजर आता है, सपोर्ट था, अगर उस सपोर्ट को तोड़ता है तो यहाँ पर एक गिरावट और होगी जो कि यहाँ पर इसे ले, लेके जाएगी बत्तीस हजार एक सौ इक्यानवे, लगभग लगभग आठ सौ पॉइंट की और गिरावट। और उसके बाद और गिरती है तो फिर सीधे याद रखिए यहाँ पर ये दो पॉइंट है तीस हजार और ये, आ, यहाँ पर मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था राउंडिंग बॉटम आपने सुना है, ये राउंडिंग टॉप बनाता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ तक फिर शायद ये शेयर आ भी सकता है। तो इसके लिए यहाँ हजार दो हजार पॉइंट के लिए आपको प्रिपेयर रहना है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि लगातार गिरावट होती ही रहेगी, ओके, शेयर मार्केट डूब जाएगा, जीरो हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। आपको सिंपली अपनी समझदारी के हिसाब से बाय ऑन डिप्स करना है, पैसे है तो, नहीं है तो आपको वेट करना है। और अगर यहाँ पर आप लेने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर हम निफ्टी फाइनेंशियल्स पे, निफ्टी बैंक पे यहाँ पर दाव लगा सकते हैं। दाव इन द सेंस आपको पर्टिकुलर शेयर्स पे दाव लगाना है, फ्यूचर ऑप्शंस की यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ कि जब से निफ्टी फिफ्टी को मिला लीजिए या इसे मिला लीजिए, ये देखिए उस केवल ऊपर जाना ही इसका काम है, नीचे आने का काम नहीं है, याद रखिएगा। तो इस तरीके की गिरावट इससे पहले भी हुई है। देखिए ये गिरावट कोविड की वजह से हुई थी, ये एक बीच में गिरावट हुई थी, और फिर अगेन यहाँ पर अगर हम देखें टॉप से यहाँ पर उन्नीस हजार से यहाँ पर लगभग पंद्रह हजार आता है, चार हजार पॉइंट यहाँ पर गिर चुके हैं। यहाँ पर भी इससे पहले भी देखिए ये सतत seventy seven hundred eight eight thousand के आसपास था, सॉरी। और यहाँ पर अगर बात करें तो छः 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 तिरसठ सौ रुपये तक ही आया था। तो एक अच्छी खासी गिरावट थी। और कितने टाइम तक, फरवरी दो हज़ार पंद्रह से लेके अगर हम बात करें गिरावट यहाँ पर एक साल की गिरावट होती हुई नजर आई थी, बट उसके बाद जो कमबैक था तो याद रखिए वो कमबैक एक साल के बाद जो कमबैक हुआ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगातार जंप थी यहाँ पर, कहाँ से पांच हजार से लेके चौदह हजार। और अभी तो सरकार अलग है, यहाँ पर इंडिया की ग्रोथ अलग है, दुनिया का नजरिया चेंज हो चुका है। तो ये ग्रोथ जो हमारी इतने साल में आई है वो ग्रोथ शायद आपको एक दो साल में आते हुए दिखाई दे सकती है। तो इस चीज को थोड़ा सा माइंड में रख के सबसे आज इंडिया सबसे बेटर प्लेस है टू इन्वेस्ट। तो यहाँ पर एफ आई जरूर निकाल रहे हैं, दो लाख करोड़ रुपए, दो लाख करोड़ रुपए निकाल चुके हैं, याद रखिए। बट यहाँ पर अभी वो जब आना शुरू करेंगे, अभी तो एफ I D I's खरीद रहे हैं, या एफ आईज भी खरीदना शुरू करेंगे तो याद रखिए एक अच्छा खासा मार्केट में मूव आएगा और वो मूव जो ये रैली थी ना उससे भी ज्यादा होती हुई दिखाई दे सकती है। तो याद रखिए बियर मार्केट हमेशा आ, कम टाइम के लिए आती है और जब बुल मार्केट होती है वो हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए होती है। तो इस चीज को थोड़ा सा माइंड में यहाँ पर रखिए। तो अभी कोई बुल मार्केट बियर मार्केट नहीं है, तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि हर एक शेयर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पावर, यहाँ पर ICICI Prudential, AMC, Muthoot Finance, Shriram Transport as well as यहाँ पर पिरामल इंटरप्राइजेज फाइनेंशियल्स और बैंक, सबके चार्ट पैटर्न दिखा रहा हूँ। SBI, Axis, HDFC, HDFC, ICICI bank, यहाँ पर जितने भी ये शेयर्स है यहाँ पर देखिए अच्छे खासी गिरावट है, किसी में छह परसेंट, किसी में पाँच परसेंट, किसी में तीन, किसी में चार, छः, सात परसेंट, यहाँ पर दो परसेंट, सात परसेंट, छः परसेंट, एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, यहाँ पर एक अच्छी खासी गिरावट होती हुई नजर आई है। तो करना क्या है, तो करना ये है, यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर नजर आता है बॉटम, शॉर्ट टर्म के गेन के लिए यहाँ पर आप जब ये बॉटम बनता हुआ नजर आए यहाँ पर आप बाइंग करना शुरू कर दीजिएगा, चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। बट यहाँ पर अगर तब भी गिरावट आती है तो बाई ऑन डिप्स की रणनीति अपनाइएगा। तो यहाँ पर आपको शांत भी नहीं रहना है और आपको यहाँ पर ज्यादा रिएक्ट भी नहीं करना है। याद रखिए इमोशंस को कंट्रोल करना स्टॉक मार्केट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। तो यहाँ पर ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। कल की अगर गिरावट होती है जो कि मुझे लग रही है होगी, और ये लेवल महत्वपूर्ण है, इस लेवल से होता है तो नीचे आएगी चीजें, बट शायद यहाँ से ही बाउंस बैक भी कर जाए। तो इसके ध्यान में रखते हुए आपको बेहतरीन चीजें यहाँ पर चूज करनी है। तो सबसे पहले बैंकों का राजा HDFC bank. HDFC bank पे आप यहाँ पर दांव लगा सकते हैं। ओके, यहाँ पर अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है। राउंडिंग टॉप जो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ वो राउंडिंग टॉप भी यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, बट स्टिल अगर गिरावट होती है तो देखिए गिरावट किसी के हाथ में नहीं है। 200 पॉइंट की गिरावट, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की गिरावट और हो सकती है, फिर चीजें यहाँ पर आती हुई दिखाई दे सकती है। राउंडिंग बॉटम, राउंडिंग टॉप जो है वो यहाँ पर लंबा वाला बन सकता है, पर उसके बाद चीजें जब जाएँगी तो याद रखिए ऊपर जाती हुई दिखाई देंगी। तो यहाँ पर बाइंग करने की सोच सकते हैं, बट थोड़ा सा कॉशियस होके भी। इसके अलावा ICICI bank की भी बात करेंगे। ICICI bank यहाँ पर काफी बेहतरीन है, यहाँ पर अच्छा खासा नजर आता है। यहाँ पर भी गिरावट हुई है, बट एज कंपेयर मैं HDFC की बात करूँ तो ऐसी गिरावट मुझे खास दिखाई नहीं दे रही और यहाँ पर कोई ऐसा चार्ट पैटर्न राउंडिंग टॉप का बनता हुआ भी नहीं दिखाई दे रहा। बट अगर बनता हुआ नजर आता है तो फिर एक अच्छी खासी गिरावट होगी जो इसे डेढ़ सौ, सौ, सवा सौ पॉइंट यहाँ पर नीचे लेके ट्रैक कर सकती है। तो इसे को भी, इसके लिए भी तैयार रही है, एज वेल एज ऊपर वाले मूव के लिए भी तैयार रही है। AXIS BANK के देखिए रिजल्ट बेहतरीन आए थे, जब रिजल्ट बेहतरीन आए थे ये एक रैली होती हुई दिखाई दी थी छह सौ रुपए से लेके यहाँ पर आठ सौ रुपए की। उसके बाद देखें तो यहाँ पर लगातार गिरावट हो रही है। यहाँ पर सपोर्ट की बात करें छह सौ अड़तालीस का एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आता है, बट अगर ये ये टूटता है तो इसके बाद यहाँ पर भी गिरावट हो सकती है। राउंडिंग टॉप जो मैं बात कर रहा हूँ वो राउंडिंग टॉप यहाँ पर बनती हुई नजर आ सकती है। तो प्रिपेयर भी रहिए, एज वेल एज आपको क्या एग्जीक्यूट करना है उसके हिसाब से भी आपको यहाँ पर डिसीजन लेना चाहिए, क्योंकि अगर हम टारगेट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छा खासा यहाँ पर टारगेट बनता हुआ नजर आ रहा है जो कि इसे तेरह सौ रुपए तक लेके जा सकता है। इसी तरीके से यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक भी है, कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। सेम सारे के सारे के सभी बैंकों का चार्ट पैटर्न इसी तरीके से बनता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको कॉशियस भी रहना है और आपको रिटर्न के लिए भी देखना है। तो यहाँ पर देखिए अगर ऊपर जाता है तो सीधे तीस परसेंट बत्तीस परसेंट के रिटर्न सीधे मिलते हुए नजर आ रहे हैं। एक और ये क्राइसिस थोड़े बहुत टाइम के लिए क्रूड ऑयल जंप किया है, याद रखिए क्राइसिस की वजह से किया है, और जैसे ही ये क्राइसिस खत्म होगा क्रूड ऑयल भी नीचे आता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा हम मुझे एक बेहतरीन शेयर नजर आता है BAJAJ FINANCE. Okay, BAJAJ FINANCE यहाँ पर जब गिरा था सत्रह सौ रुपए तक, अठारह सौ रुपए तक यहाँ पर आया था पेंडेमिक के टाइम पे, और उसके बाद जब रैली दिखाई थी सात हजार आठ हजार रुपए तक यहाँ पर शेयर गिरा था, गया था। और राउंडिंग यहाँ पर देख रहे हैं, राउंडिंग टॉप यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। इसकी वजह से शायद थोड़ा बहुत यहाँ पर शेयर यहाँ पर और गिर सकता है। अगर सौ डेढ़ सौ पॉइंट और गिरता है तो यहाँ पर बाय ऑन डिप्स की रणनीति रहनी चाहिए, बट अगर अच्छा बड़ा वाला यहाँ पर राउंडिंग टॉप बनाता है तो याद रखिए ये फिर गिरावट 4300 तक आएगी। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी फिर यहाँ पर आपके लिए बनती हुई तैयार होती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा BAJAJ FINSERV की तरफ आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं, BAJAJ FINSERV भी इसी तरीके का शेयर है। इसके अलावा आप SHRIRAM TRANSPORT की तरफ ध्यान दे सकते हैं, आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं अलग अलग बेहतरीन शेयर की तरफ। ये सारे के सारे शेयर काफी मक्खन वाले शेयर है, काफी बेहतरीन शेयर है। एस बी I N की तरफ आप ध्यान दे सकते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ, सारे बेहतरीन बैंक है, सारे बेहतरीन यहाँ पर शेयर है। अच्छे खासे यहाँ पर फंडामेंटल्स चेक करके S B I, S B I N, ये सारे के सारे फंडामेंटल चेक करके, क्वार्टरली रिजल्ट्स देख के, एनुअली रिजल्ट्स देख के, एक एनुअल ग्रोथ देख के, ओके, आप यहाँ पर इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं। और इसके अलावा आप एक और शेयर की तरफ ध्यान दे सकते हैं जिसका नाम है SBI cards, SBI cards की तरफ भी ध्यान दे सकते हैं, काफी बेहतरीन नंबर्स थे। ओके, गिरावट हो रही थी, अभी भी गिरावट हो रही है। राउंडिंग मुझे लगता है कि यहाँ पर जो गिरावट है एक अच्छ-, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इसके यहाँ पर भी एक गिरावट हुई थी, उसके बाद लोगों ने बेच दिया था। उसके बाद जो भागा था शेयर बारह सौ रुपये तक, यहाँ पर कंसोलिडेशन सब कुछ यहाँ पर कंप्लीट हो गया। राउंडिंग टॉप भी मुझे लगता है कि कंप्लीट हो गया है। अब चीजें ऊपर जाना शुरू करेगी और जब ऊपर जाना शुरू करेगी तो पचास साठ परसेंट के रिटर्न तो यहाँ पर बनते हुए साफ नजर आ रहे हैं। बट बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा और जितना हो सके सपोर्ट करिएगा। थोड़ी सी गिरावट और हो सकती है, बट जैसी रिकवरी होगी, these are the few things. Okay, ये जो स्टॉक्स है, फ्यू स्टॉक्स जो कि यहाँ पर भागते हुए नजर आएंगे और अच्छे रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। अगर पैसा है तो लगाना की बारी है, नहीं है तो चुपचाप शांत होके बैठिए, बेचिए बिल्कुल नहीं। So thank you so much, God bless. यहीं पर वीडियो खत्म करते हैं। यहाँ पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank you so much, God bless.